नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि UPSSSC ने एक बहुत बड़ा सुधार किया है। अब UPSSSC कोई परीक्षा नहीं लेगा, पहले पीईटी की परीक्षा लेगा। पीईटी किस तरीके की होगी इसके बारे में भी मैंने कल बताया था। उसके बाद से लगातार विद्यार्थी बहुत सारे प्रश्न पूछ रहे हैं कि सर इसमें विद्यार्थियों का फायदा है या नुकसान है और इससे भर्तियां डिले तो नहीं हो जाएंगी। तो दो, दोस्तों पूरी चर्चा करेंगे इस वीडियो में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले आप लोग इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके के अपडेट्स मिलती रहे। और जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहला प्रश्न है आप लोगों का कि भर्तियाँ लटक गई हैं और नई भर्तियाँ कब तक आएंगी। तो ये बात सही है कि भर्तियां अभी से नहीं लटकी हैं, भर्तियां जो है ये पिछले तीन महीने से रोक दी गई थी और इसके बारे में लगातार कार्य हो रहा था। मैं लगातार इसके बारे में आपसे बताता भी रहा हूं कि UPSSSC में एक दो महीने बाद से भर्तियों में तेजी आएगी और अभी कुछ नहीं होगा। और वो बदलाव यही है कि अब जो UPSSSC है वो सबसे पहले पीईटी की परीक्षा लेगा, प्रारंभिक पात्रता परीक्षा, प्रारंभिक अहर्कारी परीक्षा होगी और उसके बाद से ही आगे की नई भर्तियां आएंगी। और इसीलिए जो बहुत सारे अधियाचन UPSSSC में आए जिनके बारे में लगातार जानकारियां मिल रही थी, जिनके बारे में लगातार जानकारियां मिल रही थी, वो सभी जो भर्तियां हैं वो रोक दी गई थी। अधियाचन तो बहुत सारी भर्तियों का आ ही चुका है। मैंने बताया था कि स्टेनों का अधियाचन आया है, नगर निगमों का अधियाचन आया आया है और जो इंटर कॉलेज हैं उनके बाबुओं की भर्ती भी UPSSSC से ही होगी। और अभी कुछ दिन पहले एक और सूचना मिली थी कि ग्राम पंचायतों की भर्ती है वो भी यहीं से होगी, लेखपालों की भर्ती है, इतने सारी भर्तियां होने UPSSSC में। और UPSSSC में कर्मचारियों की संख्या उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी अलग अलग जो संस्थाएं हैं वहाँ पर है, चाहे वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, चाहे जितनी भी, चाहे पीएनपी हो। तो संसाधन चूंकि कम है इसलिए कोई भी भर्ती जो प्रक्रिया है वो समय से नहीं हो पाती थी। इसलिए जो अभी आपकी जो ये नई भर्ती है ये कोई अभी नई भर्ती नहीं आएगी। और आपका जो पीईटी है उसकी तैयारियां UPSSSC ने शुरू कर दी हैं। और जो पीईटी की परीक्षा है इसकी भी काफ़ी तैयारी गुपचुप तरीके से पूरी हो चुकी है, कुछ औपचारिकताएं बची हैं। एक बात मैं आप लोगों को और बता दूं कि UPSSSC से अगर आप लोगों को नौकरी लेनी है तो पहले आप लोग अब केवल और केवल पीईटी की तैयारी करिए, प्रारंभिक अहर्कारी परीक्षा की। नोटिफिकेशन जो कल जारी हुआ था, जो विज्ञप्ति जारी हुई थी, उसमें सब कुछ दिया हुआ है, उसको आप लोग विस्तृत रूप से पढ़िए, पूरी जानकारी उसमें मिल जाएगी। और बहुत सारे विद्यार्थी ये भी पूछ रहे थे क्या सर हर परीक्षा के लिए पीईटी देना होगा, तो ऐसा नहीं है। आप लोग अगर एक बार पीईटी दे देंगे आपको एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा और उस स्कोर कार्ड के द्वारा आप तीन साल तक लगातार जो भर्तियां आएंगी उसके लिए उन परीक्षाओं में भाग ले सकेंगे। और इसका जो सिलेबस है पीटी का, ये आपको मैंने कल दिखाया था, फिर से एक बार देख लीजिए। इसमें दिया गया है जीएस, करंट अफेयर्स, हिंदी, रीजनिंग और हाई स्कूल स्तर की सामान्य गणित। तो हाई स्कूल स्तर लिखा जरूर रहता है, मगर वो स्तर हाई स्कूल का नहीं होता है, इसलिए आप जिन विद्यार्थियों की मैथ कमज़ोर है वो थोड़ा सा मैथ में ध्यान दें। फ़ायदा ये रहेगा कि अब जैसे मान लीजिए कि एक बार इन्होंने ये एग्ज़ाम करवा लिया पीईटी का, स्कोर कार्ड जारी हो गया, उसके बाद में जैसे मान लीजिए कि लेखपाल की भर्ती है तो जित जैसे कि पाँच हज़ार पद हैं तो पाँच हज़ार का पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुला लिया जाएगा और और पचहत्तर हज़ार पंद्रह गुना यहाँ पर साफ साफ उस विज्ञप्ति में लिखा हुआ है कि, कि पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया गया जाए। तो पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों को बुला लिया जाएगा और पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों का जो है वो रिजल्ट भी जल्दी तैयार हो जाएगा। और लेकिन किन पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा? जिनकी अच्छी रैंक होगी, यानी कि रैंक मतलब परसेंटाइल जिनका अच्छा होगा, और परसेंटाइल उसी विद्यार्थी का अच्छा होगा जिसका मैथ, जीएस, करंट अफेयर और रीजनिंग चारों विभागों में उनकी पकड़ होगी। तो इसी तरीके से जो भी भर्तियां होंगी, चाहे वो आगे आने वाली लेखपाल की भर्ती हो, वीडीओ की भर्ती हो या वीपीओ की भर्ती हो, जूनियर असिस्टेंट की भर्ती हो, उसमें जो उस परीक्षा में जो भाग लेंगे उनकी संख्या केवल पदों के पंद्रह गुना होगी। तो UPSSSC से भर्तियों के लिए अभी आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा और तब तक आप लोग पीईटी की तैयारी करिए और पीईटी की जो परीक्षा है वो बहुत ही जल्द होने वाली है। जानकारी तो ये मिल रही है कि जो पीईटी का जो नोटिफिकेशन है और वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए और पीईटी परीक्षा के लिए मार्च लास्ट में ही या अप्रैल के फर्स्ट वीक में इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। तो कुछ दिनों के लिए भर्तियों को भूल जाइए और केवल पीईटी की तैयारी करिए, वही आपकी भर्ती है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया, सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।